हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब ठीक होंगे। तो आइए आज आपका नया अध्याय समांतर श्रेणियाँ पढ़ना आरंभ करते हैं। आपने इस पर अवश्य ध्यान दिया होगा कि प्रकृति में अनेक वस्तुएँ एक निश्चित प्रतिरूप का अनुसरण करती हैं, जैसे कि सूरजमुखी के फूल की पंखुड़ियाँ, मधुकोश में छिद्र, एक भुट्टे पर दाने, एक अनानास इत्यादि। अब हम अपने दैनिक जीवन में आने वाले प्रतिरूपों की ओर देखते हैं। ऐसे कुछ उदाहरण हैं। रीना ने एक पद के लिए आवेदन किया और उसका चयन हो गया। उसे यह पद आठ हजार रुपये के मासिक वेतन और पाँच सौ रुपये वार्षिक की वेतन वृद्धि के साथ दिया गया। उसका वेतन पहले वर्ष, दूसरे वर्ष, तीसरे वर्ष इत्यादि के लिए क्रमशः आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार पाँच सौ रुपये और नौ हज़ार रुपये होगा। उपरोक्त उदाहरण में हमने देखा कि उत्तरोत्तर पद अपने से पहले पद में एक स्थिर संख्या जोड़ने से प्राप्त हुई है। इस अध्याय में हम ऐसे ही प्रतिरूप का अध्ययन करेंगे। हम यह भी देखेंगे कि इनके एनवे पद और एन क्रमागत पदों के योग किस प्रकार ज्ञात किए जाते हैं तथा इस ज्ञान का प्रयोग कुछ दैनिक जीवन की समस्याओं को हल करने में करेंगे। तो आइए समांतर श्रेणियाँ किसे कहते हैं देखेंगे और एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का एनवा पद कैसे ज्ञात करते हैं वो भी सीखेंगे और अर्थमेटिक प्रोग्रेशन मायने समांतर श्रेणियाँ के प्रथम एन पदों का योग किस प्रकार निकाला जाता है हम वो भी सीखेंगे। संख्याओं की निम्नलिखित सूचियों पर विचार कीजिए। एक, दो, तीन, चार। आप ध्यान दीजिए, अगली संख्या लाने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसमें एक जोड़ देंगे। दूसरी ओर देखिए, दूसरा उदाहरण सौ, सत्तर, चालीस, दस। अगली संख्या हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं, सोचो बच्चों। हाँ बिल्कुल सही, हम माइनस तीस कर देंगे। ठीक, अगला देखिए, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, शून्य। अगली संख्या लाने के लिए हम क्या करेंगे, हाँ एक हम जोड़ देंगे। ठीक है, चौथा देखिए, तीन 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 तीन, इसमें आप क्या देख रहे हैं? इसमें हमने शून्य जोड़ा और हमें तीन प्राप्त हो जाएगा। सूची की प्रत्येक संख्या एक पद कहलाता है। आइए उपरोक्त सूचियों को देखें और इनमें संबद्ध नियम को लिखें। पहले में प्रत्येक पद अपने पीछे पद से एक अधिक है, दूसरे में प्रत्येक पद अपने पिछले पद से तीस कम है, तीसरे में प्रत्येक पद अपने पिछले पद से एक जोड़ने से प्राप्त होता है, चौथे में सभी पद तीन हैं, अर्थात प्रत्येक पद अपने पिछले पद में शून्य जोड़कर या शून्य घटाकर प्राप्त होता है। उपरोक्त सूचियों में से प्रत्येक में हम देखते हैं कि उत्तरोत्तर पदों को इनसे पहले पदों में एक निश्चित संख्या जोड़कर प्राप्त किया गया है। तो आइए बच्चों, हम देखते हैं संख्याओं की ऐसी सूची जो यह कहा जाता है कि वे एक समांतर श्रेणी या अर्थमेटिक प्रोग्रेशन या एपी बना रहे हैं। अतः एक समांतर श्रेणी संख्याओं की एक ऐसी सूची है जिसमें प्रत्येक पद पहले पद के अतिरिक्त अपने पद में एक निश्चित संख्या जोड़ने पर प्राप्त होता है। यह निश्चित संख्या एपी का सार्व अंतर, सार्व अंतर को हम कहते हैं कॉमन डिफरेंस कहलाती है। याद रखिए, यह सार्व अंतर धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है। आइए एक एपी के पहले पद को A1, दूसरे पद को A2 और nवें पद को AN तथा सार्व अंतर को D से व्यक्त करें तथा AP, A1, A2, A3, AN हो जाती है। अतः A2 minus A one बराबर A3 minus A two बराबर A N minus A N minus one बराबर डी है। आप ये देख सकते हैं कि A, A plus D, A plus दो डी प्लस ए प्लस तीन डी एक समांतर श्रेणी को निरूपित करती है, जहां ए पहला पद है और डी सार्व अंतर है। इसे एपी का व्यापक रूप जनरल फॉर्म कहते हैं। ठीक है, आइए आपकी प्रश्नावली पाँच दशमलव एक हल करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थितियों में से किन स्थितियों में संबद्ध संख्याओं की सूची एपी है और क्यों? प्रत्येक किलोमीटर के बाद का टैक्सी का किराया, जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए किराया पंद्रह रुपये है और प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया आठ रुपये है। प्रत्येक किलोमीटर का किराया हमें कितना दिया गया है? पंद्रह रुपये और अतिरिक्त किलोमीटर का किराया आठ रुपये। इसका मतलब पहले किलोमीटर के लिए पंद्रह रुपये आपको देने हैं और अतिरिक्त किलोमीटर के लिए आठ रुपये उसमें जोड़ देने हैं। पंद्रह और आठ कितने हो जाएंगे? तेईस। इस प्रकार हम देखते हैं कि हमारी श्रृंखला क्या बन जाएगी? पंद्रह, तेईस, तेईस में आठ जोड़ देंगे इकतीस, इकतीस में आठ जोड़ देंगे तो उनचालीस। तो ए हो गया हमारा पंद्रह और डी वन कितना हो गया? A two minus A one, मतलब तेईस माइनस पंद्रह जो होगा आठ के बराबर। इसी प्रकार डी टू हो जाएगा A three minus A two के बराबर और इकतीस माइनस तेईस हो जाएगा आठ। डी थ्री कैसे निकालेंगे? A four minus A three, इसका मतलब उनचालीस माइनस इकतीस जो हो गया आठ। चूँकि सभी अंतरों का अंतर समान है, अर्थात सार्व अंतर आठ है, इसलिए दी गई सूची एक समांतर श्रेणी है या एपी है। समझ गए बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। खाते में प्रत्येक वर्ष का मिश्र धन जबकि दस हजार रुपये की राशि आठ प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है। अब इसमें आपको सूत्र लगाना होगा। क्या है? मिश्र धन। सूत्र क्या होता है? मिश्र धन बराबर मूलधन गुना एक प्लस ये हो जाएगा दर बटा सौ की घात समय। अब देखते हैं बच्चों, हमारा पहले यहाँ पे मिश्र धन लाने के लिए मूलधन कितना लेंगे हम? दस हज़ार और दर है हमारी आठ और सौ और ये एक साल के लिए हम निकाल रहे हैं, तो ये हो जाएगा दस हज़ार गुना एक सौ आठ बटा सौ।
जो हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ के बराबर। ठीक है, तो ये हमारा हुआ ए टू। ए वन हमारा कितना पैसा जमा कराया था? दस हज़ार रुपये। अब हम अगला पद निकालते हैं। ये हो जाएगा दस हज़ार एक प्लस आठ बटा सौ। यहाँ पे हम दो साल के लिए है तो दो ले लेंगे और इसको हम हल करेंगे इस प्रकार एक सौ आठ बटा सौ गुना एक सौ आठ बटा सौ। यहाँ देखिए ये चार शून्य हमारे इस प्रकार कैंसिल हो जाएंगे और हमारे पास बचेगा एक सौ आठ गुना एक सौ आठ। यहाँ हम गुना कर लेते हैं, चौंसठ और आठ, ये हो जाएगा आठ शून्य एक, हाँ ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ ये आ गया। इसी प्रकार अब हम देख लेते हैं, इसी से हम शायद देख पा रहे हैं कि हमारा कॉमन डिफरेंस बराबर नहीं आ रहा है। देखिए A two minus A one कितना आएगा, दस हज़ार आठ सौ में से हम दस हज़ार घटा देंगे तो हमें प्राप्त होंगे आठ सौ रुपये। अब हम अगला देख लेते हैं, ये हो जाएगा ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ माइनस दस हज़ार आठ सौ, तो ये हमें प्राप्त होगा, इसमें से दस हज़ार आठ सौ घटाएंगे तो हाँ आठ सौ चौंसठ रुपये। आप देखिए यहाँ ये दोनों हमारे कॉमन डिफरेंस अलग-अलग आए हैं, इसका मतलब ये समांतर श्रेणी नहीं है। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखिए, जबकि प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी निम्नलिखित हैं। ए है दस और डी भी दस दिया हुआ है, तो ए टू हम कैसे निकालेंगे? ए प्लस डी करके। ए कितना है दस, दस में दस जोड़ेंगे तो हमें बीस मिल जाएगा ए टू। ए थ्री हम कैसे निकालेंगे? ए प्लस टू डी।
ए कितना है? दस, और दो को हम दस से गुना करेंगे तो हमें मिलेगा बीस, दस प्लस बीस हो जाएगा तीस। इसी प्रकार ए फोर निकालेंगे, ए प्लस थ्री डी, दस प्लस तीन गुना दस ये हो जाएगा दस प्लस तीस वो हो गया चालीस। तो हमारी श्रृंखला बनी दस बीस तीस चालीस, मतलब प्रथम चार पद दस बीस तीस और चालीस। ठीक है, अब हम दूसरा देखते हैं। ए चार है और डी है माइनस थ्री, इसमें हम ए टू निकालेंगे, ए प्लस डी करके, ए है चार माइनस तीन जो हो गया एक। ठीक है, और ए थ्री कैसे निकलेगा? ए प्लस टू डी को सरल करेंगे, चार प्लस दो गुना माइनस तीन, ये कितना हो जाएगा? चार माइनस छः, ये हो जाएगा माइनस दो। इसी प्रकार हम ए चार निकालेंगे, ए प्लस तीन डी लिखकर, ये है हमारे पास चार प्लस तीन गुना माइनस तीन, जो हो गया चार माइनस नौ, ये हो गया माइनस पाँच। तो बच्चों हमें चार पद इस प्रकार होंगे, चार एक माइनस दो और माइनस पाँच। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद तथा सार्व अंतर लिखिए। हमें प्रथम पद तो बहुत आसान है, क्या है यहाँ पे प्रथम पद? ये है तीन। ठीक है, पहली संख्या प्रथम पद कहलाती है। अब हम सार्व अंतर कैसे निकालेंगे? A two minus A one, one minus तीन। ठीक है, एक माइनस तीन कितना हो गया? माइनस दो। तो प्रथम पद हो गया तीन और सार्व अंतर हो गया माइनस दो। आसान है। अब दूसरा देख लेते हैं। यहाँ पर प्रथम पद क्या हो जाएगा? माइनस पाँच, और सार्व अंतर डी कैसे निकालेंगे? A two minus A one. ठीक है, ए टू क्या है? माइनस वन और ए वन क्या है? माइनस फाइव। तो हम ब्रैकेट लगाएंगे और माइनस वन ये हो गया माइनस माइनस प्लस पाँच, पाँच में से एक घटा देंगे क्या आएगा? चार। तो हमारे पास प्रथम पद हो गया माइनस पाँच और डी हो गया चार। समझ में आ गया बच्चों?
चलिए अगला प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित में से कौन-कौन एपी हैं? यदि कोई एपी है तो इसका सार्व अंतर ज्ञात कीजिए और इनके तीन और पद लिखिए। ठीक है, हमारे पास संख्याएं हैं दो, चार, आठ, सोलह इत्यादि। हमारे पास पहला पद है दो और अगर हम निकालते हैं इसका सार्वंतर A two minus A one लिखकर तो हमारे पास आएगा चार माइनस दो जो है दो, और A three minus A two हम निकालेंगे, ये हो जाएगा आठ माइनस चार जो चार के बराबर है, और ए चार माइनस ए थ्री हम निकालेंगे, ये हो जाएगा सोलह माइनस आठ और आठ। ये हम क्या देख रहे हैं कि ये हमारे सार्वंतर सब अलग हैं, इसलिए ये एपी नहीं है। चलिए अब अगला देखते हैं। माइनस एक दशमलव दो, माइनस तीन दशमलव दो, माइनस पाँच दशमलव दो, माइनस सात दशमलव दो। तो इसमें हमारे पास पहला पद है माइनस एक दशमलव दो। अगर हम इसको देखें कि ये एपी है या नहीं है तो हमारा डी बराबर होना चाहिए। वो हम कैसे करते हैं, A two minus A one करके। ए टू हमारे पास क्या है, माइनस तीन दशमलव दो माइनस माइनस एक दशमलव दो, ये हो गया माइनस तीन दशमलव दो प्लस एक दशमलव दो। ठीक है, जिसको हम सरल करके पाएंगे कि माइनस दो के बराबर है। अगला देख लेते हैं, A three minus A two, ये हमारे पास है माइनस पाँच दशमलव दो माइनस माइनस तीन दशमलव दो, ये हो जाएगा माइनस पाँच दशमलव दो प्लस तीन दशमलव दो जो होगा माइनस दो के बराबर। तो हम क्या देख रहे हैं बच्चों कि हमारे पास सार्व अंतर बराबर आ रहा है, इसका मतलब ये एपी है। ठीक है, ये एपी है। अब हमें क्या करना है, इसके तीन और पद लिखने हैं। ठीक है, तो हम कैसे लिखेंगे, माइनस सात दशमलव दो, इसमें हम क्या करेंगे, माइनस दो जोड़ देंगे। ठीक है, तो ये हमें मिल जाएगा माइनस नौ दशमलव दो। इसी प्रकार हमें अगले पद कैसे प्राप्त होंगे, माइनस ग्यारह दशमलव दो, माइनस तेरह दशमलव दो। इस प्रकार हमारे पास अगले तीन पद प्राप्त हो जाएंगे माइनस दो जोड़ कर। समझ में आ गया बच्चों? चलिए बच्चों अगला प्रश्न करते हैं। माइनस दस, माइनस छः, माइनस दो, दो। हम इसमें सार्व अंतर देखेंगे।
A two minus A one निकाल कर माइनस छः माइनस माइनस दस, ये हो जाएगा माइनस छः प्लस दस जो है चार के बराबर। ऐसे ही हम निकालेंगे A three minus A two जो है माइनस दो माइनस माइनस छः और माइनस दो प्लस छः कितना हो गया? चार। इसी प्रकार ए चार माइनस ए तीन हो जाएगा दो माइनस माइनस दो। अब देखिए ये भी चार आ गया। जी हाँ, ये ए पी है। ठीक है, अब हमें इसके तीन पद और निकालने हैं। ठीक है, कैसे निकालेंगे? दो में आप चार जोड़ दीजिए, क्या मिलेगा? छः। ऐसे ही छः में चार जोड़ दीजिए, दस। इस प्रकार छः दस, दस में चार जोड़ दीजिए, चौदह। ये हमारे तीन पद प्राप्त हो गए। ठीक है, अगला देखिए, हमारे पास A two minus A one हम चेक करते हैं। ए की घात दो माइनस ए, इसमें देखिए अगर हम ए कॉमन ले लेते हैं तो ए माइनस एक आ गया। अगला चेक करते हैं, ये है ए की घात तीन माइनस ए की घात दो। यहाँ हम कॉमन लेंगे ए की घात दो तो हमें मिलेगा ए माइनस एक। इसी प्रकार ए चार माइनस ए तीन कितना हो जाएगा? ए की घात चार माइनस ए की घात तीन, जो होगा ए की घात तीन कॉमन ले लिया तो ए माइनस एक। आप क्या देख रहे हो बच्चों? ये देखिए, क्या ये समांतर श्रेणी बराबर है? नहीं है, है ना? तो ये ए पी नहीं है। ठीक है, समझ में आ गया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। यहाँ है वर्गमूल दो, वर्गमूल आठ, वर्गमूल अठारह और वर्गमूल बत्तीस। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, पहले बोर्ड एग्जाम में आ भी चुका है। देखते हैं, ये हमारा, इसको हम क्या लिख पाएंगे? वर्गमूल दो। इसको हम कैसे तोड़ पाएंगे बच्चों? आठ को हम लिखेंगे दो गुना दो गुना दो। अगर इसका वर्गमूल लेंगे तो हम इसको लिख पाएंगे दो वर्गमूल दो। ठीक है, तो ये हमारी अगला पद हो जाएगा दो वर्गमूल दो। इसी प्रकार हम अठारह को कैसे लिख पाएंगे? देखिए, तीन गुना तीन गुना दो, इसका मतलब तीन वर्गमूल दो।
और बत्तीस को देखिए, बत्तीस को हम कैसे लिख पाएंगे? हाँ बिल्कुल ठीक, चार गुना चार गुना दो, तो चार वर्गमूल दो। ठीक है, तो हमने इसको इस प्रकार लिख लिया। अब आप समझ रहे होंगे कि ये हमारे पास एक समांतर श्रेणी बनेगी। देखिए कैसे हम करेंगे A two minus A one, इसमें वर्गमूल दो हमने कॉमन लिया, दो माइनस एक तो ये हो गया वर्गमूल दो। ठीक है, इसी प्रकार A three minus A two कितना हो जाएगा, तीन वर्गमूल दो माइनस दो वर्गमूल दो कितना हो जाएगा, वर्गमूल दो कॉमन लिया, तीन माइनस दो ये हो गया वर्गमूल दो। आप क्या देख रहे हो बच्चों, हमारे पास ये सार्वंतर बराबर आ रहा है, इसका मतलब ये एक समांतर श्रेणी है। ठीक है, ये हमारे पास एपी है। अब क्योंकि ये एपी है, हमें अगले तीन पद भी बताने हैं। ठीक है, तो ये तो बहुत आसान है। आप इसके बाद देखो, एक आपने यहाँ पे क्रम देखा होगा, एक वर्गमूल दो, दो वर्गमूल दो, तीन वर्गमूल दो, चार वर्गमूल दो। तो अगला क्या होना चाहिए, पाँच वर्गमूल दो, छः वर्गमूल दो और सात वर्गमूल दो। ठीक है, जिसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। देखिए पाँच इंटू पाँच कितना हो गया, पच्चीस। पच्चीस को दो से गुना करेंगे ये हो जाएगा पचास। ठीक है, और छः को छः से गुना किया छत्तीस, छत्तीस को दो से करेंगे तो ये हो जाएगा बहत्तर। ठीक है, और अगला सात गुना सात ये हो जाएगा मैं उनचास को दो से गुना करेंगे कितना आ जाएगा, अट्ठानवे। ठीक है, ये हमारे पास तीन अन्य पद प्राप्त हो जाएंगे इस एपी के। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। एक की घात दो ये हो जाएगा एक के बराबर, तीन की घात दो ये हो जाएगा नौ के बराबर, पाँच की घात दो ये हो गया पच्चीस और सात की घात दो ये हो जाएगा उनचास। अब हम देखेंगे A two minus A one ये हो गया नौ माइनस एक आठ के बराबर। A three minus A two ये कितना हो गया, पच्चीस में से नौ हमने घटाया तो ये हो गया सोलह। ठीक है, ये हो गया ए चार माइनस ए तीन, उनचास माइनस पच्चीस ये हो जाएगा चौबीस। तो ये तो हमारा डी बराबर नहीं आ रहा, तो ये एपी नहीं है।
समझ में आ गया बच्चों? ठीक है, अगला प्रश्न करें। एक की घात दो जो एक के बराबर है, पाँच की घात दो जो पच्चीस है, सात की घात दो उनचास और ये है हमारे पास तिहत्तर। देखने में तो लग रहा है कि ये एपी नहीं है, जैसे हमने पहला प्रश्न किया था वो एपी नहीं था, मगर हमें चेक करना है। तो हम कैसे चेक करेंगे? A two minus A one करेंगे, कितना आएगा? पच्चीस में से एक घटाया, ये है चौबीस। ठीक है, ऐसे हम A three minus A two करके देखेंगे, ये उनचास में से पच्चीस माइनस किया तो ये भी चौबीस आ गया। और इसी प्रकार ए चार में से ए तीन माइनस किया, तिहत्तर में से उनचास माइनस किया तो ये भी चौबीस आ गया। इसका मतलब सार्वंतर बराबर है चौबीस, इसका मतलब ये एपी है। हमने चेक कर लिया कि ये एपी है। अगर ये एपी है तो हमें इसके अगले तीन पद बताने हैं। तो हमारे पास कैसे बताएंगे? तिहत्तर में हम चौबीस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? सत्तानवे। ऐसे ही सत्तानवे में भी चौबीस जोड़ देंगे, ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस। ऐसे ही एक सौ इक्कीस में हम चौबीस जोड़ेंगे तो क्या मिलेगा? ये हो गया पाँच, एक सौ पैंतालीस। इस प्रकार हमें तीन पद प्राप्त हो जाएंगे। समझ में आ गया बच्चों? आसान है, मज़ा आया। चलिए अब कुछ प्रश्न गृह कार्य के लिए ले लेते हैं। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला, संख्याओं माइनस दस, माइनस छः, माइनस दो, दो को सूची ए विकल्प है डी बराबर माइनस सोलह वाली एक एपी है। बी विकल्प है डी चार वाली एक एपी है। सी डी माइनस चार वाली एक एपी है और डी एक एपी नहीं है। अगला, उस एपी जिसका प्रथम पद माइनस दो है और सार्व अंतर माइनस दो है के प्रथम चार पद हैं। पहला विकल्प है माइनस दो शून्य दो चार। दूसरा विकल्प है माइनस दो चार माइनस आठ सोलह। तीसरा विकल्प है माइनस दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ। चौथा विकल्प है माइनस दो माइनस चार माइनस आठ माइनस सोलह। अगला प्रश्न, तर्क के साथ संक्षिप्त उत्तरीय प्रश्न है आपके लिए। प्रतिदर्श प्रश्न पहला, एपी दस पाँच शून्य माइनस पाँच का सार्व अंतर डी पाँच के बराबर है। औचित्य के साथ बताइए कि यह कथन सत्य है या असत्य। प्रतिदर्श प्रश्न दो, दिव्या ने एक हज़ार रुपये दस प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा कराए। प्रथम वर्ष, दूसरे वर्ष, तीसरे वर्ष के अंत में मिश्र धन एक एपी बनाते हैं। अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। प्रतिदर्श प्रश्न तीन, किसी एपी का एनवा पद एन की घात दो प्लस एक नहीं हो सकता। अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। आइए बच्चों, अब सारांश देख लेते हैं। एक समांतर श्रेणी एपी संख्याओं की एक ऐसी सूची होती है जिसमें प्रत्येक पद अपने से पिछले पद में प्रथम पद ए को छोड़कर एक निश्चित संख्या डी जोड़कर प्राप्त होता है। यह निश्चित संख्या डी इस एपी का सार्व अंतर कहलाती है। एक एपी का व्यापक रूप A, A plus D, A plus two D, A plus three D इत्यादि है। संख्याओं A one, A two, A three की सूची में यदि अंतर A two minus A one, A three minus A two, A four minus A three एक ही मान दें, अर्थात k के विभिन्न मानों के लिए A K plus one minus A K एक ही हों, तो प्राप्त संख्याओं की सूची एक एपी होती है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको ये आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिए और आप पाएंगे कि ये बहुत ही सरल है। धन्यवाद।